जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN CLASSES के यूट्यूब channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो चैप्टर लेके आए हैं वो है भारतीय संविधान की प्रस्तावना। दोस्तों, प्रस्तावना के संबंधित कुछ प्रश्न उत्तरी है जो बहुत बार एग्जाम में पूछते हैं, जैसे SSC, BANK, railway, NTPC, समीक्षा अधिकारी में। दोस्तों, बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं रहेंगे, बस ग्यारह प्रश्न रहेंगे, लेकिन उससे पहले हम जानते हैं कि प्रस्तावना के बारे में, प्रस्तावना है क्या। तो आइए जरा प्रस्तावना हम पढ़ते हैं, उसके बाद हम समझाते हैं कि इसको किसने पेश किया था। ठीक है, ये देखिए, ये है प्रस्तावना, यानी ये कहा जा रहा है कि हम भारत के लोग, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा तथा उसके समस्त नागरिकों को न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की सम, समता यानी समानता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब व्यक्ति की, उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। दोस्तों, अब बात समझिएगा जरा सा, यानी यहाँ पे कहा क्या जा रहा है, यहाँ पे सबसे बड़ी बात हम समझिएगा कि यानी हम भारत के लोग, इसका मतलब क्या कह रहा है, इसका मतलब कहा जा रहा है, यहाँ सिंपल सी बात को समझिएगा, स्टार्ट किससे हो रहा है, हम भारत के लोग, यानी हमारे भारत की जनता। इसका तात्पर्य सिर्फ इतना है कि भारत एक प्रजातांत्रिक देश है तथा भारत के लोग ही सर्वोच्च संप्रभु हैं। अतः भारतीय जनता को जो अधिकार मिले हैं वही संविधान का आधार है। यानी जो हमको आधार, जो हमें अधिकार मिला है हम सभी नागरिकों को, वो हमारे संविधान का बेस है, मूल उद्देश्य क्या है वही है। या दूसरे शब्दों में भारतीय संविधान भारतीय जनता को समर्पित है। अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे समझ सकते हैं कि अगर भारतीय जो संविधान है ना वो भारतीय जनता को ही समर्पित है, इसका मतलब ये हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक बात कही गई है संप्रभु, देखें ना, यानी संपूर्ण प्रभुत्व ये कहा गया है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होगा कि भारत न तो किसी अन्य देश पर निर्भर है और ना ही किसी अन्य देश का डोमिनियन है, इसके ऊपर और कोई शक्ति नहीं है और यह अपने आंतरिक और बाहरी मामलों का निस्तारण करने के लिए स्वतंत्र है। इसका मतलब ये हो जाएगा दोस्तों। अब एक वर्ड यहाँ पे देखिए लिखा हुआ कि समाजवादी, तो समाजवादी का मतलब क्या होता है, यानी ऐसी संरचना जिसमें उत्पादन के मुख्य साधनों, पूंजी, जमीन, संपत्ति आदि पर सार्वजनिक स्वामित्व या नियंत्रण के साथ विवरण में समतुल्य सामंजस्य होगा। ठीक है, यहाँ मतलब हो गया। अच्छा दोस्तों एक बात ध्यान दीजिएगा, जैसे अब यहाँ समाजवादी पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष का मतलब होता है यानी इसका सिंपल सा आ, मतलब यही होगा दोस्तों, यानी हमारे देश में जो ये पंथ निरपेक्ष का जो पहलू है इसमें, इसका सीधा सा मतलब यही है कि देश का कोई धर्म नहीं है, यानी हमारे देश में सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का समा, समान समर्थन प्राप्त है, यानी सभी धर्म समान है और किसी के ये नहीं कि हमारा धर्म बड़ा है आपका धर्म छोटा है, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे देश में सभी का धर्म समान है, ऐसा माना गया है। तो दोस्तों यही बात इसमें कही गई है और बाकी सब देखिए इसमें क्या क्या लिखा है। उसके समस्त नागरिकों को न्याय, सामाजिक यानी सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय, राजनीतिक न्याय दिया जाएगा। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, यानी जो धर्म की उपासना करना चाहता है वो कर सकता है। विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसा कि मौलिक अधिकार में कहा गया वो सब भी इसमें इंक्लूडेड है। और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने के लिए, बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज, यानी कि इसमें जो भी कहा गया पूरे संविधान का निचोड़ दे दिया गया इसमें, ये समझिएगा, ठीक है। तो दोस्तों इससे संबंधित कुछ प्रश्न हम देखते हैं, आइए देखते बात करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से धर्मनिरपेक्ष का सही अर्थ क्या है? अब इसमें यह बताना है कि धर्मनिरपेक्ष का सही अर्थ क्या है, ठीक है। ये पढ़ते हैं, सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का समर्थन प्राप्त है। देखिए पहले ही सही हो गया, लेकिन दूसरा भी पढ़ लेते हैं, राष्ट्र धर्म का विशेष महत्व है। सी, सरकार द्वारा किसी एक धर्म को संरक्षण देना, या डी, निम्न से कोई नहीं। तो इसका सिंपल सा आंसर हो जाएगा क्या है, अभी मैंने पढ़ के बताया आपको कि सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का समर्थन प्राप्त है। दूसरा प्रश्न है, निम्न से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं लिखा गया है? अब इसमें यह बताना है कि कौन सा शब्द इसमें नहीं लिखा गया है। तो ये क्या है, संप्रभु, तो ये बिल्कुल ये शब्द जुड़ा गया है। समाजवादी ये भी है। राष्ट्र निरपेक्ष ये वर्ड नहीं है, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी। और डी वर्ड है, यानी बी है, ए है, डी है और सी नहीं है, इसका आंसर हो जाएगा सी। अब तीसरा प्रश्न क्या है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? अब इसमें यह बताना है कि सत्य नहीं है, तो पहले पढ़ लेते हैं चारों को, उसके बाद हम डिस्कस करते हैं। देखिए पहला है, भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है। बी, धर्मनिरपेक्ष शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। सी है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था। डी है, भारतीय संविधान में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को रूसी क्रांति से लिया गया है। आप देखिए यहाँ पर पहला क्या कह रहा है, भारतीय संविधान को लागू होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है। दोस्तों भारतीय संविधान को लागू होने की जो तिथि थी वो थी 26 जनवरी 1950। लेकिन अगर पूछा जाए आ, मतलब उसको रिसीव किया गया था, लिया गया था कब से, तो वो लिया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, एक्सेप्ट किया गया था, स्वीकार किया गया था, ठीक है। और दोस्तों अगर बात करते हैं कि लागू होने की, तो वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ था, ठीक है। लागू नहीं हुआ था, यानी 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। इसका आंसर हो जाएगा ए। चौथा प्रश्न है, संप्रभु भारत के मामले में कौन सा कथन सही नहीं है? अब इसमें कौन सा कथन सही नहीं संप्रभु भारत के मामले में, आइए बात करते हैं। ए है, भारत किसी देश पर निर्भर नहीं है, तो बिल्कुल सही बात है, भारत हमारा देश किसी पर निर्भर नहीं है। बी है, भारत किसी अन्य देश का उपनिवेश नहीं है, बिल्कुल नहीं है। सी है, भारत अपने देश का कोई हिस्सा, कोई हिस्सा किसी अन्य देश को दे सकता है, बिल्कुल नहीं दे सकता है, ठीक है, हाँ दे सकता है या ले सकता, वो हमारे भारत खुद स्वतंत्र है इसमें। डी क्या कह रहा है कि भारत अपने आंतरिक मामलों में संयुक्त राष्ट्र की बात मानने को बाध्य है। यही तो बात है कि हमारा देश किसी भी मामले में अंतर्राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र की मतलब उनकी बात को माने या ना माने, इससे इसके लिए वो बाध्य नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा इसका, इसका आंसर डी। पांचवा प्रश्न है कि के एम मुंशी का संबंध किससे है? तो दोस्तों यहाँ के एम मुंशी का संबंध है संविधान के प्रारूप समिति संबंध है, ठीक है। अब ये समझिएगा प्रारूप समिति के संबंध संबंधित है। छठा प्रश्न है, बेरूबाड़ी मामला किस वर्ष से संबंधित है? अब दोस्तों देखिए, ये है तो 1960 में, लेकिन क्या था ये बेरूबाड़ी समिति? देखो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इन्होंने कहा था कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का अंग नहीं है, इसलिए इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता, इस मतलब इसमें कोई भी नया वर्ड नहीं जोड़ा सकता, जोड़ा जा सकता। लेकिन वहीं आगे चल जब केशवानंद भारती मामला हुआ था तो 1973 में उन्होंने कहा था कि संविधान यानी प्रस्तावना जो है संविधान का अंग है, इसलिए इसमें हम कुछ भी मतलब अगर उसमें संशोधन करना चाहें तो अनुच्छेद 368 के तहत हम संशोधन कर सकते हैं। इसी को देखते हुए डॉक्टर स्वर्ण सिंह सिफारिश के सिफारिश के मौके पर उन्होंने क्या कहा था कि इसमें तीन शब्द जोड़े जाएं, तो उन तीन शब्दों को जोड़ा गया था। वो कौन-कौन शब्द थे मैंने आपको पहले बता दिया है। आइए अब इसका आंसर देखते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा 1960। सातवां प्रश्न है, निम्न में से धर्मनिरपेक्ष का सही अर्थ क्या है? अब इसमें बताना धर्मनिरपेक्ष का सही मतलब क्या होता है। देखिए, सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का समर्थन प्राप्त है, तो देखिए ये है, अगर देखा जाए तो यही वर्ड सही समझ में आ रहा है, यानी ये सबसे सही वर्ड आ जाएगा, यानी क्या हो जाएगा आंसर ए। आठवां प्रश्न है, भारतीय संविधान में सामाजिक समता का क्या अर्थ होता है? तो भारतीय संविधान में सामाजिक समता क्या अर्थ है? अवसरों का अभाव या विषमताओं का अभाव, सी समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेषाधिकार की अनुपस्थिति, या डी इनमें से कोई नहीं, या निम्न में से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी समाज के किसी भी वर्ग के लिए विशेषाधिकार की अनुपस्थिति। ठीक है, अब नौवां प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान का कुंजी कहा है? किसने कहा था? यानी अर्नेस्ट बार्कर ने कहा था, संविधान के कुंजी नोट कहा था। दसवां प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्न से कथन कौन सा कथन सत्य है? अब इसमें देखते हैं कि ए यानी बेरूबारी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, तो ये बिल्कुल सही है। यानी आप मैंने बताया था पहले कि बेरूबारी केस सुप्रीम कोर्ट यानी 1960 में सुप्रीम कोर्ट को फैसला देना पड़ा कि नहीं भाई, संविधान प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है। लेकिन अगर बात करते हैं कि बी वाला ऑप्शन यानी केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, इसलिए इसमें संशोधन किया जा सकता है। ठीक है, सी क्या कह रहा है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कनाडा से संविधान से लिया गया है, तो यह भी सही है। ठीक है, डी क्या कह रहा है कि इनमें से इनमें से कोई नहीं, या निम्न से कोई नहीं, तो दोस्तों यही सही है, बाकी तीनों सही है। ठीक है, इनमें तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब बात करते हैं ग्यारहवां प्रश्न, भारतीय संविधान की प्रस्तावना की भाषा को किस देश से लिया गया है? देखिए वहां था प्रस्तावना, यहाँ है प्रस्तावना की भाषा को, तो प्रस्तावना की भाषा को कहाँ से लिया गया था? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, यानी आंसर हो जाएगा सी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। दोस्तों ये रहा बहुत महत्वपूर्ण ग्यारह प्रश्नोत्तरी, आगे इसी तरीके से हम लेकर आएंगे। दोस्तों याद रखिएगा आने वाले डेज में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, आप लोग तैयारी में लगे रहिएगा। और दोस्तों मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।